दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बहुत डिटेल में बताऊंगा कि Facebook ad library का आप कैसे यूज़ कर सकते हो, क्या क्या यूज़ कर सकते हो और इससे आपको आपके बिजनेस में, आपके क्रिएटिव में, आपके एड्स को इम्प्रूव करने में क्या फ़ायदा हो सकता है, कैसे फ़ायदा उठाना है, ये सारी चीज़ों को हम बहुत ही डिटेल में जानेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले दोस्तों आप गूगल पे सर्च करेंगे Facebook ad library, इस तरीके से Facebook ads library लिखेंगे, एंटर करेंगे। आपको यहाँ पे मेटा ad library फेसबुक इस तरीके से लिंक मिलेगी जिसको हम क्लिक करेंगे। अब दोस्तों ये आपका डैशबोर्ड आपके सामने आता है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप इंडिया के एड्स को भी देख सकते हैं, ऑल ओवर वर्ल्ड के एड्स को भी देख सकते हैं या किसी पर्टिकुलर कंट्री के एड्स को भी देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ बाय डिफॉल्ट इंडिया दिख रहा है, आप इसको चेंज करके ऑल भी कर सकते हैं और आप इसको चेंज करके कोई अनदर कंट्री भी कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे कर दिया यूनाइटेड स्टेट्स। अब दूसरी कैटेगरी आती है दोस्तों कि एड कैटेगरी का ऑप्शन आता है। ये आपसे पूछता है ऑल एड्स या इश्यूज, इलेक्शन, पॉलिटिक्स या हाउसिंग से रिलेटेड या एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड या क्रेडिट से रिलेटेड। दोस्तों इतने सारे ऑप्शन इंडिया के केस में नहीं आते, मैं आपको बता देता हूँ। जैसे अगर हमने इंडिया चूज़ किया, अब मैं वापस एड कैटेगरी को चूज़ करता हूँ तो यहाँ पे आपको दो ही ऑप्शन मिलते हैं, ऑल एड्स या इश्यूज, इलेक्शन, पॉलिटिक्स। तो इश्यूज, इलेक्शन एंड पॉलिटिक्स की जनरली हमको ज़रूरत नहीं पड़ती है, हम ऑल एड्स वाले सेक्शन को चूज़ करेंगे। अब दोस्तों ये पूछ रहा है सर्च बाय कीवर्ड और एडवर्टाइजर, यानी कि अगर आपका कोई कॉम्पिटिटर है, उसका नाम आपको पता है तो आप उसके नाम से भी यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। तो उसके नाम से उसका फेसबुक पेज होगा या इंस्टाग्राम पेज होगा और जिसकी मदद से आप जो है पेज से चलाए जा रहे ऐड को देख सकते हैं। इसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसी नाम के पेज से चलाए जा रहे हो। अगर वो किसी और पेज से चलाए जा रहे होंगे और अगर आपको उस पेज का नाम नहीं पता होगा तो आप शायद उसके एड्स नहीं देख पाएंगे। दूसरा तरीका ये हो सकता है कि जो प्रोडक्ट वो बेच रहा है आपका कॉम्पिटिटर, अगर आपका कोई प्रोडक्ट बेच रहा है या अगर आप जो प्रोडक्ट बेच रहे हैं उससे रिलेटेड अगर आपको कॉम्पिटिटर्स देखने हैं तो भी जो है आप उस प्रोडक्ट का नाम ले सकते हैं। अब हो सकता है कई बार प्रोडक्ट का नाम उसने डिस्क्रिप्शन में या ऐड में ना यूज़ किया हो, तो आप कोई सा ऐसा कॉमन वर्ड भी यूज़ कर सकते हैं जो आपको लगता है कि उसके डिस्क्रिप्शन में या हेडलाइन में या कहीं पे यूज़ किया गया होगा। तो दोस्तों कॉम्पिटिटर का नाम तो आप सर्च कर ही सकते हैं, लेकिन मैं आपको बताता हूं कि कीवर्ड्स को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हम एक प्रोडक्ट को लेके चल सकते हैं टी शर्ट। तो मैं यहाँ टाइप करता हूँ टी शर्ट। दोस्तों जैसे ही मैंने टी शर्ट टाइप किया, ये सबसे नीचे बता रहा है क्या आपको ऐसे एड्स चाहिए जिनमें एग्जैक्ट इसी तरीके से लिखा हो टी स्पेस शर्ट। अगर इसी तरीके से लिखा हुआ होगा तो ही वो एड्स आपको दिखाए जाएंगे। दूसरा ये आपको बता रहा है कि और भी इससे रिलेटेड सर्च होते हैं जिनमें लिखा रहता है टी और स्पेस नहीं रहता, शर्ट्स लिखा रहता है। तो अगर आप ऐसा देखना चाहते हैं तो इस पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। तीसरा ये बता रहा है कि जो आपने कीवर्ड लिखा है इससे रिलेटेड एडवर्टाइजर्स के नाम, जैसे कि Bombay shirt company, team shirt international, D H shirts, ego men's wear Bangalore, तो ये एडवर्टाइजर्स हैं, यानी कि इनके ये पेज के नाम हैं। तो अब आपको इसमें से चूज करना है। लेकिन अगर आप किसी एडवर्टाइजर को नहीं ढूंढना चाह रहे, आप ढूंढना चाह रहे हैं कि मेरे इसी टाइप के प्रोडक्ट्स पे कैसे एड्स चलते हैं, तो आप केवल टी शर्ट को ही एंटर कर सकते हैं। अब दोस्तों जब हमने टी शर्ट सर्च किया तो हमको सोलह हज़ार रिजल्ट्स मिले हैं। This results includes ads that match your keyword search, यानी कि इन सभी एड्स में जो है टी शर्ट वर्ड कॉमन होगा। फॉर एग्जांपल हम देख लेते हैं, यहाँ पे लिखा है ये शॉपो स्टोर का ऐड है और इसमें लिखा है combo of five polo T shirts at देखिए यहाँ पे हमारा कीवर्ड आ गया T shirts at at the rate ग्यारह सौ पचास रुपये, ग्यारह सौ उनचास रुपये, cash on delivery, easy return day and days easy return policy. अब दोस्तों यहाँ सोलह हज़ार जो एड्स दिख रहे हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि सारे ही एड्स इंस्पायरिंग हो, अच्छे हों। देखिए बहुत से in fact ninety to ninety five percent लोग जो है घटिया एड्स चलाते हैं, बेकार एड्स चलाते हैं, कुछ ही लोग बहुत अच्छे एड्स चलाते हैं। तो ये थोड़ा सा एक सेंस वाली बात है। आपको ऐड देख के अगर ऐसा महसूस होता है कि बहुत ही कैचिंग ऐड है, बहुत ही अट्रैक्टिव ऐड है, ये कुछ बहुत ही अलग ही स्टाइल से अपने प्रोडक्ट को डिस्प्ले कर रहा है जिससे लोगों का देखने का मन हो, खरीदने का मन हो या और ज़्यादा जानकारी लेने का मन हो, ऐसे ऐड से हमको इंस्पिरेशन लेनी है। किसी भी ऐड को देख के हमको ये नहीं सोचना है कि इसके जैसा ऐड बनाया जा सकता है, क्योंकि बहुत सारे लोग, जैसे मैंने आपको बताया, घटिया ऐड बनाते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप स्क्रॉल करके नीचे जाके देख सकते हैं, आपको अलग अलग एड्स टाइप दिखेंगे, जैसे वीडियो ऐड है, कुछ इमेज एड्स भी हैं, ठीक है। जैसे ये इमेज ऐड है, इसमें मीम का यूज़ किया गया है। जैसे ये क्राउजल ऐड है, इसको आप ऐसे कर सकते हैं, क्राउजल एड्स है। ये वाला भी जो है क्राउजल ऐड है, ठीक है। इस तरीके से सिंगल इमेज ऐड है, ये भी क्राउजल ऐड है, ये देखिए आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। ये वीडियो ऐड है। तो आप इस तरीके से देख सकते हैं कि अलग अलग फॉर्मेट में किस तरीके से लोग एड्स का यूज़ कर रहे हैं। यहाँ से आपको इंस्पिरेशन मिल सकता है कि ऐड के लिए हेडलाइन कैसा लिखना है, प्राइमरी टेक्स्ट कैसा लिखना है, कॉल टू एक्शन बटन में अधिकतर लोगों ने क्या यूज़ किया है, ऑफर लोग किस टाइप के दे रहे हैं, कैसे ऑफर मार्केट में ज़्यादा चल रहे हैं या कौन से ऑफर जो है यूनिक से लग रहे हैं जो आप भी दे सकते हैं, किस एंगल से फ़ोटो खींची गई है, किस एंगल से वीडियो बनाया गया है, किस तरीके से वीडियो को डिस्प्ले किया गया है। बहुत सारा इंस्पिरेशन दोस्तों यहाँ से आपको मिल सकता है। Ton of ton of inspiration आपको यहाँ से मिल सकता है अगर आप लेना चाहते हो और उस तरीके का सेंस रखते हो तो। अब दोस्तों मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट बात बताता हूँ कि फिर जैसे सोलह हज़ार एड्स है, मैंने आपको बोला कि अच्छे एड्स को समझने और जानने का सेंस होना चाहिए। चलिए ठीक है, सेंस हो भी सकता है और ना भी हो, लेकिन एक फैक्ट भी होता है, एक लॉजिक ये भी होता है दोस्तों कि अगर कोई एड कोई एडवर्टाइज़र बहुत समय से चला रहा है, फॉर एग्जांपल दो महीने से चला रहा है, तीन महीने से चला रहा है, वो कम से कम पाँच सौ रुपये खर्च कर रहा होगा, दो सौ तीन सौ रुपये खर्च कर रहा होगा, वो ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है कितना भी हो सकता है वो ज़्यादा से ज़्यादा खर्च कर रहा होगा। इन शॉर्ट वो खर्च तो कर रहा होगा। अब अगर वो किसी ऐड पे खर्च कर रहा है और अगर रिटर्न नहीं आ रहा होगा, मतलब उस उस ऐड को चला के अगर उसको फ़ायदा नहीं हो रहा होगा, तो वो कितने समय उस ऐड को चलाएगा? एक महीना हो सकता है, एक महीना चलाए और डेढ़ महीना चलाए, फिर उसको ये समझ में आ जाएगा शायद इस ऐड से, क्योंकि डैशबोर्ड में भी दिखता है कि इस ऐड से रिजल्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो जिस ऐड से रिजल्ट नहीं आ रहा है उस ऐड को अगर वो समझदार एडवर्टाइज़र होगा तो उसको बंद कर देगा। इसका मतलब दूसरा ये हुआ कि जिस ऐड से रिजल्ट आ रहा है उस ऐड को वो एडवर्टाइज़र जो है ज़्यादा समय तक चलने देगा। तो यहाँ पे हम इसको इस तरीके से ले सकते हैं कि जो ऐड ज़्यादा समय से चलते आ रहे हैं, यानी कि कुछ ऐड अगर तीन चार महीने से चल रहे हैं, पाँच महीने से चल रहे हैं, साल भर से चल रहे हैं, तो जो पुराने एड्स हैं वो ऐसे एड्स हैं जो रिजल्ट ला रहे हैं।
तो अगर वो रिजल्ट ला रहे हैं तो उनमें ज़रूर कुछ खास बात है और वैसे एड्स से हमको भी इंस्पिरेशन मिल सकती है। वैसे एड्स को ज़रूर देखना चाहिए। तो सोलह हज़ार में अगर हम वैसे एड्स को छांट लें तो हमको इंस्पिरेशन लेने के लिए काफ़ी आसानी हो जाएगी। अब ये करना कैसे है, चलिए इसको मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आपको कॉर्नर में एक फ़िल्टर की बटन मिलती है। इस फिल्टर की बटन को आप दबाएंगे। इसमें पहला ऑप्शन आता है लैंग्वेज का, दूसरा ऑप्शन आता है एडवर्टाइज़र का, तीसरा ऑप्शन आता है प्लेटफॉर्म का और मीडिया टाइप्स का, एक्टिव स्टेटस का और इम्प्रेशन बाय डेट का। तो दोस्तों ये सभी ऑप्शन बहुत लॉजिकल है और इनका बहुत अच्छे से यूज़ किया जा सकता है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको पुराने एड्स देखने तो आप कैसे देखेंगे। तो इसमें आ रहा है इम्प्रेशन बाय डेट, इसमें लिखा है दो हज़ार अठारह से आज की तारीख तक के जितने भी एड्स हैं वो यहाँ पे डिस्प्ले हो रहे हैं और यहाँ पे लिखा है स्टेटस में एक्टिव और इनएक्टिव दोनों ही। तो सबसे पहले तो मैं स्टेटस को कर दूंगा एक्टिव, यानी कि केवल जो एड्स चल रहे हैं मैं उन्हीं को देखना चाहता हूँ। दूसरा मैं देखना चाहता हूँ कि आज से तीन महीने पहले से जो एड एक्टिव है, मतलब स्टेटस उसका आज भी एक्टिव है पर वो पिछले तीन महीने से चल रहा है, तो इस डेट को मैं तीन महीने रिवर्स ले जाता हूँ। तो जैसे सात जुलाई है तो मैं इसको सात जून, सात मई, सात अप्रैल पे लेके जाता हूँ फॉर एग्जांपल। तो अब हम ये तीन महीने पीछे चले गए, हमने देख यहाँ पे चूज़ कर लिया स्टेटस एक्टिव रहना चाहिए। अब मैं इस फिल्टर को अप्लाई करता हूँ। अब आप दोस्तों देख सकते हैं आपको केवल छह सौ अस्सी रिजल्ट्स मिल रहे हैं। ये वो एड्स हैं जो पिछले तीन महीने से चलते आ रहे हैं। आप देख रहे हैं कितनी आसानी से, जैसे मैंने आपको कहा था नाइन्टी टू नाइन्टी फाइव परसेंट लोग घटिया एड्स चलाते हैं, तो आप देख सकते हैं नाइन्टी टू नाइन्टी फाइव परसेंट क्या कई ज़्यादा परसेंट लोग यहाँ से हट चुके हैं, केवल छह सौ अस्सी एड्स बचे हैं जो कितने समय से चलते आ रहे हैं। यानी कि ये most to most probably logically ये रिजल्ट दे रहे हैं जब भी ये आज भी एक्टिव हैं और पहले से एक्टिव हैं। अब इन एड्स को हम ध्यान से देखेंगे तो ये एड्स आपको दिख रहे हैं, ये बहुत ही ब्यूटीफुल टी शर्ट है, ठीक है। और यहाँ पे इस क्राउजल ऐड बनाया हुआ है, ये एडवर्टाइज़र का नाम ग्रिड स्टोन्स है, ठीक है। यहाँ पे इनने ऑफर दे रखा है buy any two printed shirt for बारह सौ उनचास, ठीक है। यहाँ से आप जान सकते हैं ऑफर क्या है या primary text, call to action button में क्या लिखा है, नीचे डिस्क्रिप्शन में क्या लिखा है, एड्स को किस तरीके से शो किया गया है, फोटोग्राफी या क्रिएटिव को किस तरीके से शूट किया गया है। वहीं आप देखते हैं नेक्स्ट ऐड जो सिंगल इमेज ऐड है। अब ये वाला ऐड आप देख पा रहे हैं, ये एक इमेज ऐड है और ये बहुत पहले से। अब इस ऐड को मैं प्ले करके आपको बताता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं ये एक वर्टिकल ऐड है, तो ये रील्स या स्टोरी में ज़्यादा चल रहा होगा, इसमें कुछ खास ज़्यादा लिखा हुआ नहीं है, कॉल टू एक्शन भी नहीं है, लेकिन हम प्ले करके देख लेते हैं। दोस्तों अगर इसी ऐड को आप ज़्यादा डिटेल ज़्यादा बड़ी स्क्रीन में देखना चाहते हैं तो यहाँ से इसको मैग्नीफाई कर सकते हैं और फिर हम इसकी प्ले की बटन दबा सकते हैं।
तो दोस्तों कह सकता हूं मैं कि ये ऐड मुझे काफ़ी ऑर्गेनिक स्टाइल का लग रहा है। इसमें कलर और ड्रेस भी काफ़ी ब्यूटीफुल है, बहुत अच्छे एलिगेंट तरीके से और बहुत ही नेचुरल तरीके से डिस्प्ले किया जा रहा है प्रोडक्ट को, जो कि ऑब्वियसली अट्रैक्टिव है और इस ऐड से रिजल्ट्स आ रहे होंगे। अब दोस्तों क्वेश्चन आता है कि यही वीडियो को अगर मैं डाउनलोड करना चाहता हूं और अपने मैं क्रिएटिव टीम को या अपने वीडियो एडिटर को या अपने ग्राफिक डिज़ाइनर को ये दिखाना चाहता हूँ कि भाई इस तरीके का वीडियो या इस तरीके की इमेज बनानी है, तो देखिए इमेज को डाउनलोड करना तो बहुत आसान है कि जाके इमेज पे जाके आप राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे सेव इमेज एज की बटन दबा देंगे, आपकी इमेज जो है डाउनलोड हो जाएगी। वीडियो के केस में क्या होता है, आपको वीडियो को प्ले करना है, फिर यहाँ पे सेव वीडियो एज की बटन दबानी है, फिर उसके बाद आपको इस तरीके से लिखा हुआ आएगा, इसको आप सेव कर देंगे। अब जब मैंने इसको सेव कर दिया है उसके बाद आपको जो है अपने डाउनलोड्स में जाना है। वो जो वीडियो आपने डाउनलोड किया है वो अभी प्ले नहीं होगा, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। अब आपको नेक्स्ट स्टेप क्या लेनी है, आपको अपने डाउनलोड्स में जाना है और ये जो फाइल इस तरीके से अननोन फाइल की तरह दिखेगी, इस फाइल को आपको रीनेम करना है। रीनेम की आप बटन दबाएंगे, रीनेम की बटन दबाने के बाद पूरे फाइल नेम को एज it is रहने दो, बस आखिरी में आपको डॉट एम पी फोर यानी कि वीडियो का जो फॉर्मेट होता है M P four, dot M P four आपको केवल लिख देना है। यहाँ पे डॉट एम पी फोर में लिख के इसको एंटर कर दूंगा इसका नाम, और ये देखिए ये जो फाइल कन्वर्ट होकर एक वीडियो फाइल बन गई है और इस वीडियो फाइल को अब आप प्ले कर सकते हैं और अब आप इसको शेयर भी कर सकते हैं अपनी टीम के साथ। वो बता सकते हैं भाई इस तरीके का शूट करो, इस तरीके का वीडियो बनाओ, इस तरीके का एंगल लो, इस तरीके का कलर लो, इस तरीके से म्यूज़िक डालो, ताकि हमारा ऐड भी काफ़ी अच्छा और अट्रैक्टिव ऐड बन पाए। अब दोस्तों हम और आगे बढ़ते हैं, आप दूसरे एड्स में देख सकते हैं किस तरीके से इनने प्राइमरी टेक्स्ट में काफ़ी अच्छे से अलग अलग चीज़ों को हाईलाइट किया है। Couple T shirt are not just silently telling. इससे आपको दोस्तों बहुत अच्छा प्राइमरी टेक्स्ट लिखने का स्टाइल मिल सकता है, तरीका मिल सकता है, आप कॉपी भी कर सकते हैं, इंस्पायर भी हो सकते हैं थोड़े चेंजेस के साथ, या सेम टू सेम भी कर सकते हैं, आपका कोई ऐड रिजेक्ट वगैरह नहीं होगा। लेकिन आप कोशिश करें कुछ नया कर पाएँ उसमें और चेंजेस कर पाएँ, और अगर बहुत ही अच्छा लग रहा है तो आप सेम टू सेम भी डालते हैं, किसी के बाप की वो लाइन नहीं लिखी हुई है कि आपको कोई दिक्कत हो उसको लिखने में। अब दोस्तों किसी ऐड को आप डायरेक्ट शेयर करना चाहते हैं, किसी को बताना चाहते हैं देख भाई ये इस तरीके का ऐड चल रहा है, या अपने क्लाइंट को बताना चाहते हैं या अपनी टीम को बताना चाहते हैं, तो आप यहाँ सी एड डिटेल्स की बटन दबा सकते हैं। इस सी एड डिटेल्स की बटन को आप दबाएंगे तो ये ऐड जो है थोड़े बड़े रूप में आपके सामने खुल जाएगा। उस पेज के बारे में भी आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, वो किस टाइप की वेबसाइट है, उनका इंस्टाग्राम का ऑफिशियल आईडी क्या है, उनका फेसबुक का आईडी क्या है, उनके बारे में थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। अगर आप इसी पर्टिकुलर पेज के बारे में और भी एड्स देखना चाहते हैं तो यहाँ पर सी एड्स की बटन आती है, सी एड्स की बटन को दबाएंगे तो इस पेज से जितने भी एड्स चल रहे हैं वो आपको दिखा दिए जाएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे राइट क्लिक कर देता हूँ और उसको खोल देता हूँ, और यहाँ पे जो आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा ऐड आपको दिख रहा है। यहाँ पे जो थ्री डॉट्स की बटन है इस पे आप क्लिक करके यहाँ पे लिखेंगे कॉपी एड लिंक। अब आपकी इस ऐड की लिंक कॉपी होगी। अब आप इस लिंक को अगर आप किसी के भी साथ शेयर करेंगे वो खोलेगा तो उसको डायरेक्ट ही ये ऐड जो है खुला हुआ दिख जाएगा। फॉर एग्जांपल मैं आपको दूसरे टैब में इस लिंक को कॉपी पेस्ट करके मैं बताता हूँ। ये देखिए मैंने पेस्ट किया और आपके सामने ये देखिए वही का वही ऐड आ गया। यानी कि अगर आप किसी के साथ भी कोई ऐड शेयर करना चाहते हैं तो इस इस तरीके से आप ऐड शेयर कर सकते हैं और बता सकते हैं कि मैं इस ऐड की बात कर रहा हूँ, इस तरीके का ऐड हमको बनाना है या इस तरीके का हमको आगे काम करना है, क्योंकि ये काम मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। उसके अलावा दोस्तों मैंने आपको सी एड्स की बटन दबा के बताया था कि कैसे कैसी पर्टिकुलर पेज के आप सारे एड्स देख सकते हैं। तो ये वो पर्टिकुलर पेज हो गया, ठीक है, उसके ये टोटल एक सौ सत्तर एड्स चल रहे हैं। जितने भी एड्स यहाँ चल रहे हैं वो सभी आप एड्स देख सकते हो। इसमें भी देखो अगर आप चाहो तो फिल्टर लगा सकते हो अगर बहुत सारे ऐड हैं तो, और आप देख सकते हो कि ये जो पेज है कौन सा ऐड बहुत पुराना चला रहा है। जो बहुत पुराना ऐड है उसकी बहुत ज़्यादा संभावना है कि वो बहुत अच्छा ऐड है, इसलिए वो इतने समय से चलता हुआ आ रहा है। और जो लेटेस्ट ऐड है वो हो सकता है उनने अपने एक्सपीरियंस और इंस्पिरेशन लेके कुछ नया क्रिएट करने की कोशिश की गई हो, लेकिन उसमें आपको थोड़ा सा सेंस और लॉजिक लगाना पड़ेगा, क्या वो लेटेस्ट ऐड उनका सही में अच्छा ऐड है या सिर्फ ऐसे ही एक नॉर्मल ऐड है। अब मैं वापस उसी पेज पे आ जाता हूँ जहाँ से हम शुरू हुए थे। तो दोस्तों अब यहाँ पे फिल्टर का आप एक और यूज़ कर सकते हैं। आप फिल्टर का यूज़ ये कर सकते हैं कि आप किसी पर्टिकुलर मीडिया टाइप, यानी कि दोस्तों आजकल जो है वर्टिकल वीडियो एड्स ज़्यादा चल रहे हैं, शॉर्ट पंद्रह सेकंड दस सेकंड के अंदर वाले वर्टिकल वीडियो एड्स ज़्यादा चल रहे हैं, बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं क्योंकि वो रील्स में भी चलते हैं, स्टोरीज़ में भी चलते हैं और लोग उसमें आसानी से इंगेज होते हैं, इंस्पायर भी होते हैं। तो अगर मेरे को केवल उसी टाइप के ऐड देखने हैं तो यहाँ मीडिया टाइप वाले फिल्टर में मैं यहाँ पे जाके इसको वीडियो सेलेक्ट कर सकता हूँ और यहाँ पे इस फिल्टर को अप्लाई कर सकता हूँ। मेरे फिल्टर में तीन चीज़ें ऐड हो गई, एक्टिव एड्स जो तीन महीने पहले से चलते आ रहे हों और वीडियो एड्स। तब आप देख सकते हैं यहाँ पे केवल वीडियो एड्स आपको दिख रहे हैं। अब ये सभी जो है वीडियो एड्स हैं, इन वीडियो एड्स को देख के आप सोच सकते हैं कि इनमें ऐसी क्या खास बात है जो इतने समय से ये एक्टिव हैं या परफॉर्म कर रहे हैं। अगर आपको लगता है ज़्यादा अच्छा कंटेंट नहीं मिल रहा है तो आप अपने फ़िल्टर में थोड़ा सा एडजस्टमेंट करके ये तीन महीने का जो बैकअप पीरियड है उसको दो महीने का या डेढ़ महीने का भी कर सकते हैं। तो मैं इसको एक महीना कम कर देता हूँ इसमें और फिर से मैं इसको अप्लाई कर देता हूँ, तो मेरे पास कुछ ज़्यादा रिजल्ट्स आ जाएंगे पहले से और मैं ज़्यादा देख पाऊँगा कि थोड़े पुराने लेकिन बहुत पुराने नहीं, लेकिन एड्स हैं और वो केवल वीडियो एड्स हैं, उनको हम देख सकते हैं। यहाँ पे किसी भी ऐड को हम प्ले करके देख सकते हैं, जैसे कि अगर मैं चाहूँ तो इस ऐड को मैं प्ले करता हूँ। ये देखिए एक बहुत ही छोटे से प्यारे से प्रोडक्ट का एक ऐड आपने देखा जो कि कॉलर को स्ट्रेट रखता है और वे बहुत अच्छे से इनने डिस्प्ले किया है कि प्रॉब्लम क्या है आपकी कॉलर जो है इस तरीके से। तो बहुत ही सुंदर तरीके से इनने डिस्प्ले किया एक बहुत छोटा सा प्रोडक्ट। अगर आप बहुत ही ज़्यादा डेलिकेट तरीके से तैयार होना चाहते हैं, आप और भी वीडियोस यहाँ पे प्ले करके देख सकते हैं, जैसे कि एक ये वीडियो है, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग दो, दोस्तों आपको यहाँ पे वीडियोस देखने को मिल जाएंगे, इमेज क्रिएटिव्स देखने को मिल जाएंगे, क्राउजल देखने को मिल जाएंगे, आपको बहुत सारे इंस्पिरेशन, बहुत सारी प्राइमरी टेक्स्ट के आइडियाज़ मिल जाएंगे, हेडलाइंस मिल जाएंगे। थोड़ा आपको रिसर्च में टाइम देना पड़ेगा, थोड़ा आपको क्रिएटिविटी लगाना पड़ेगा। अब एक और क्रिएटिविटी की मैं आपको बात बताता हूँ कि मैंने तो एक जेनरिक प्रोडक्ट का नाम लिख दिया था, लेकिन कई प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जिनके डिस्क्रिप्शन या प्राइमरी टेक्स्ट में उस प्रोडक्ट का नाम ना लिखा हो, तो आप जो है कुछ सोच सकते हैं कि सामने वाले ने क्या लिखा होगा, क्योंकि आप भी ऑलरेडी ऐड चला रहे हैं तो उससे रिलेटेड आप कुछ ना कुछ लिखते होंगे, जैसे इंटीरियर, डेकोर या ट्रांसफॉर्म या कुछ भी ऐसे वर्ड्स जो हो सकता है आप किसी ने यूज़ किए हों, तो आपको उससे रिलेटेड एड्स देखने को मिल जाएंगे। इसी तरीके से इसी तरीके से दोस्तों अगर आप कोई इमेज ऐड देखना चाहते हैं तो यहाँ पे इमेज ऐड के लिए एक अलग नाम दिया गया है, वो है मीम। मीम यानी कि किसी इमेज में अगर टेक्स्ट लिखा हो तो उसको इस फिल्टर के अंदर मीम बोलते हैं। तो हम मीम ऐड सर्च करेंगे केवल, और अब हम देखते हैं कि कौन से ऐसे मीम एड्स हैं, यानी कि इमेज एड्स विद टेक्स्ट हैं जो कि पहले से काम करते आ रहे हैं और अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे बहुत सारे एड्स देख सकते हैं, इनमें बहुत कलरफुल, जैसे कि ये पहला ऐड जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग दिख रहा है, काफ़ी कलरफुल दिख रहा है, stylish and comfy over size T shirt, ये काफ़ी पहले से भी चलता हुआ आ रहा है। और भी ये वाला ऐड भी अगर आप देख सकते हैं, क्राउजल वाला जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग ऐड है। अब दोस्तों फिल्टर का एक और इस्तेमाल आप कर सकते हैं एडवर्टाइज़र को सर्च करने के लिए। मैं वापस से फिल्टर के बटन दबाऊंगा, आप यहाँ पे ऑल एडवर्टाइज़र लिखा है, इसमें आप किसी पर्टिकुलर एडवर्टाइज़र को ढूंढ के ढूंढना चाहते हैं या तो फिर इस लिस्ट में से देख के सर्च करना चाहते हैं। जैसे दामेंश आया, दामेंश के हम प्रोडक्ट देख लेते हैं। अब मैंने दामेंश को सिलेक्ट कर लिया, दामेंश के मेरे को केवल इमेज ऐड चाहिए जिसमें केवल टेक्स्ट लिखा हो, जो कि बहुत पहले से चलता आ रहा हो, जो कि आज भी एक्टिव हो, ठीक है। उसको मैं अप्लाई करूंगा, फिल्टर को अप्लाई करूंगा तो मैं यहाँ पे देख सकता हूँ कि ये जो पर्टिकुलर ऐड है दामेंश का बहुत पहले से चलता हुआ आ रहा है। तो हो सकता है इनके बहुत ज़्यादा पुराने एड्स ना हो, तो मैं इसमें डेट रेंज हटा देता हूँ फ़िलहाल के लिए। बस दामेंश है, मीम ऐड है, एक्टिव है, ठीक है। और हम इसको अप्लाई करते देखते हैं कि दामेंश के कितने ऐड, तो फिलहाल एक ही ऐड चल रहा है इमेज वाला। तो हो सकता है ये वीडियो एड्स चला रहे हो, तो मैं यहाँ पे फ़िल्टर में जाता हूँ और ये जो है मीम, इस वाले फ़िल्टर को मैं हटा देता हूँ, दामेंश को रहने देता हूँ, दोनों फ़िल्टर अप्लाई कर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे पांच रिजल्ट्स आ गए हैं, यानी कि कुछ क्राउजल एड्स हैं, कुछ अलग इमेज एड्स हैं, कुछ खास ऐड नहीं चल रहे हैं। हो सकता है इनका कोई दूसरा पेज हो जिससे ऐड चल रहे हो, या हो सकता है फ़िलहाल ऐड ना चल रहे हो, या फ़िलहाल हो सकता है कोई एक्टिव एड्स ना हो। तो इसमें कोई निराश वाली बात नहीं है, आपको सर्च करते जाना है। You can keep on searching, you can keep on getting good ideas, good videos, good image, good text, good primary headline ideas and good offer ideas also. तो दोस्तों मैं यहाँ लास्ट वर्ड कहूँगा कि आप ad library का ज़रूर ज़रूर इस्तेमाल करें। ऐसा ना सोचें कि उसमें क्या मिलेगा, उसको आपको पहले रिसर्च करना ही है। किसी भी नए प्रोडक्ट पे अगर आप काम कर रहे हैं, नया ऐड अगर आप बना रहे हैं, तो आप पहले ad library में जाएं, उससे रिलेटेड चीज़ों को सर्च करें, उससे रिलेटेड क्रिएटिव्स को देखें, सारी चीज़ों को देखें, आपको बहुत सारे अच्छे आइडियाज़ आएंगे। फिर अगर आप बनाओगे तो कुछ ना कुछ तो आपका ऐड बेहतर ही बनेगा जो आप पहले बनाने वाले थे बिना इन सारी चीज़ों को देख के, क्योंकि हमको दूसरों को देख के मोटिवेशन भी मिलता है, इंस्पिरेशन भी मिलती है, और ये भी पता चलता है कि हम कितने पानी में या हम कितनी पीछे की सोच रख रहे थे और लोग कितने आगे की सोच रख के अपना काम को कर रहे हैं। दोस्तों, इसके अलावा अगर आपको गूगल एड्स या फेसबुक एड्स में कोई भी सर्विसेज चाहिए, कोर्सेज चाहिए तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आप किसी नए टॉपिक पे मेरा वीडियो देखना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे टॉपिक सजेस्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पर दिया गया है ताकि आपको मुझे कॉन्टैक्ट करने में कोई ज़्यादा दिक्कत ना हो।